East Central Railway के इजद नगर डिवीजन द्वारा अभी recent में JEPW promotion के लिए exams लिए गया है। उसी का यह प्रशन पत्र है तो ISM solve करने की कोशिच करते हैं और देखते हैं कि प्रशन पत्र कैसा है और दिखने में काफी बढ़िया है क्योंकि इसमें उन सभी सवालों को लिया गया है जो day-to-day life में या day-to-day working में आपको हमेशा रूग-रू होना पड़ता है तो शुरात करते हैं पहले सवाल से कि full form of TRC ने TRC का पूरा रूप कहा है तो TR जैसे कि हम सभी जानते हैं कि TRC का पूरा रूप होता है track recording car तो इसका जवाब होगा track recording car question number 2 maximum permissible speed of turnout with 1 in 12 curved switch ध्यान रखना है 1 in 12 curved switch के बारे में पुझा रहा है maximum permissible speed maximum permissible speed 1 in 12 curved switch के उपर में रख़ा जाता है 30 kmph तो यहाँ इसका उच्छे जवाब होगा 30 km प्रतिगंटा रसन संख्या 3 which defect is found during USFD testing of rails ज्यान देने योग है कि railway पटरियों के USFD परिक्षन के दौरान कौन से दोस पाए जाते हैं यहां rail की बात की गई है तो DFN war weld defects है IMR rail defect है half moon weld defect है तो इस ढंक से हम option B इसका सही जवाब समझ सकते हैं प्रसन संक्या 4 वरसाइन of turning curve should be recorded on how meter chord length यनि के turning curve के वरसाइन को कितने meter chord की लंबाई पर record किया जाएगे तो सामान कर्व में जो chord होते हैं वो 20 meter के होते हैं और turning curve और lead curve जो point and crossing के हैं वहाँ पर 6 meter का chord रखा जाता है क्योंकि 3-3 meter पर station बनाया जाते हैं तो इसका जवाब होगा 6 meter प्रस्ण संक्या 5 maximum length of LWR is restricted to अर्थात LWR की अधिक्तम लंबाई कितनी होती है तो LWR की निउन्तम लंबाई 250 meter होती है और अधिक्तम लंबाई एक पूरा block section हो सकता है तो इसका जवाब होगा option B यहनि की one block section प्रस्ण संक्या 5 the validity for competency certificate to use trolley to trolleyman cell B यहनि की सवाल हमसे पूछा गया है की trolleyman द्वारा trolley का उप्योग करने के लिए जो उनको योगता पर्मान पत्र दी जाता है उसकी बैधता कितनी होती है तो जैसा कि आप सभी को पता होगा इसकी बैधता होती है दो साल इसका जवाब होगा दो बर्स प्रसन संक्या 7 इंटर्वल ओफ डिस्टंस पीसेज ओन प्लैटफॉर्म लाइन प्लैटफॉर्म लाइन ओपर दूरी के टुकडों का अंत्राल जो लकडी के टुकडे डालते हैं हम लगाते हैं प्लैटफॉर्म से वो 30-30 मीटर के दूरी पर लगाया जाते हैं तो आता है इसका जवाब होगा ओप्शन ए 30 मीटर कुशन नमबर 8 maximum distance covered in a day by a petrol man should normally exceed यहनि कि एक गस्ती कर्मी द्वारा एक दिन में तैय के जाने वाले अधिकतम दूरी सामानता कितने से यहां पर इसका जवाब होगा D option 20 km वाट इस दा periodicity of wiling and greasing of ACJ by keyman यहनि कीमेन दौरा ACJ में तेल लगाने और grease लगाने की आप दिखता क्या है बैसे तो कीमेन प्रती दिन ही ACJ का inspection करता है परन्तु उसकी wiling और greasing वा हर fourth nightly करता है तो इसका जवाब होगा fourth nightly यहनि की पाच्छे aim plus seven sleeper density how many sleepers are there in a kilometer यहनि की one kilometer track aim plus seven sleeper density में एक kilometer में कितने sleeper हो सकते हैं तो आप aim plus seven को आप equivalent समझ सकते हैं कि 1540 sleeper density का जैसे कि आप अगर इसमें देखें aim का मतलब होता है rail length अभी सामान rail length 13 meter के होती है broad gauge में तो aim plus seven यानि की एक rail में आपको 20 sleeper आ जाएंगे तो एक rail में 20 sleeper हो गया तो एक kilometer में आपके पास होते हैं 1000 meter तो 1000 में आप 13 से भाग दे दीजिए और फिर 20 से multiply कीजिए तो approximately वो पंदर सो चालिस से नंबर के बराबर आ जाते हैं तो इस ढंक से इसका जो aim plus seven में sleeper density में एक kilometer में 1540 sleeper आएंगे प्रसन संख्या ग्यारा minimum height of high level passenger platform high level passenger platform की जो अधिक्तम उचाई होती है यहाँ minimum height जो होती है वो कितनी होती है उच अस्दर यह यातरी platform की नियूंतम हुचाई होती है 660 mm से लेकर के 840 mm पर यहाँ पूछा गया है minimum height के बारे में तो हो जाएगी 760 mm अगर पूछा जाता maximum height तो हो जाती 840 mm प्रसन संख्या बार है what is the full form of OMS used for the track recording question number one की तरह ही है पूछा गया था यहाँ पर OMS पूछा गया है तो OMS होता है oscillations monitoring system एक portable machine है तो lateral और vertical acceleration को record करता है तो यह होता है oscillation monitoring system प्रसन संख्या 13 के ओर चले IMR defect rail shall be replaced within IMR 2 spoon railों को कितने दिनों के भीतर बदल दिया जाना चाहिए बहुत ही famous solution है तो इसे तीन दिनों के अंदर में बदल दिया जाना चाहिए radius of 5 degree curve 5 degree buckr की त्रिज्या कितनी होगी तो 5 degree buckr की त्रिज्या आपको पता करने के लिए त्रिज्या का formula होता है r equals to 1750 बटा d तो 1750 में अगर आप 5 से भाग देंगे तो उसका जवाब निकल करके आपके पास है कितना आएगा ध्यान रखें आपका निकल करके आएगा आपके पास है 350 तो इसका जवाब होगा 350 तो पहली बार 3 लगेगा और दूसरे बर 5 का भाग लेगा और लास्ट में एक 0 हैगा तो इस प्रकार 350 मीटर इसकी तरिज्या होगी प्रसन संख्या 15 height of 60 kg rail बहुत ही बेल फेमास सोश्चन है तो इसका जवाब होगा 172 mm 60 kg rail के उचाई होती है on the basis of the temperature how many zones in the Indian railway तापमान के अधार पर भारती railway को कितने zone में बाटा गया है तो भारती railway को कुल 4 zone में बाटा गया है तो अधा इसका जवाब होगा option D यहने के 4 zone में इसे बाटा गया है प्रसन संख्या 17 में जले wagon used for carriage of ballast आप लोगों ने line पर काम करते हुए बैलास ले जाने वाली आपने wagon's को देखे होंगे जिसमें से की बैलास टनलोडिंग की जाती है तो उस पर कार के wagon's को क्या कहा जाता है तो उस पर कार के wagon's से bobby category को बी-ओ-बी-वाई category में आते हैं जिसे हम मारे पास कभी bobby-n जिसे सामान भासा में हम बोल चाल के भास हमें भी कहते रहते हैं बोबी एन तो कि वो एन उसमें एक टर्म इस्तेमाल कियाता है कि यो बीवाई कैटेगरी में और भी वेगंस बनते हैं इन PQRS वर्किंग और जिलरी ट्रैक सुड़ बी लेड अट गेज ओफ पी की वारेस कार्डज में सहायक ट्रैक पो कितने गेज पर बिछाए जाता हैं तो यह बहुत पुराना सवाल है काफी फेमस सवाल है तो इसका जवाब होगा 3400 मिली मीटर प्रसन संख्या उननीस हाट ब इसके लिए भी नियमों में काफी परिवर्तन हुए है यह मैं भी आपको याद रखना होगा कि अगर प्रसी स्लीपर है और स्लीपर डेंसिटी 1540 से अगर कम है तो टीडी प्लस 20 डिग्री से आगे निकल जाने पर इलड़ूर की गस्त की जाएगी परंतु अगर स्लीपर ड और अगर प्रसी स्लीपर वाइडर स्लीपर इस्तेमाल किया गया है और 1607 की स्लीपर डेंसिटी है तो टीडी प्लस 30 डिग्री से आगे जाने पर गस्त सुरू की जाएगी तो यहां पर अगर हम देखें तो हमको समझ में आ जाएगा कि यहां पर option C इसका सही जवाब है कि ज जाती है गलती से हवा काता अपमान से इसे कंपेर नहीं करना जब रेल काता अपमान टीडी प्लस 20 डिग्री सिल्से से आगे निकल जाता है तो उसमें इरल लबुगार की होट वजर प्रेट्रॉलिंग की जाती है कुशन नमबर 20 कि which joints are not lubricated कौन से joints का lubrication नहीं किया जाता है तो उन किसी भी जोडों का lubrication नहीं किया जाएगा जिन जोडों में कोई movement अलाओ नहीं है तो insulated joint में movement loud नहीं होता है combination joints में zero का mm का gap रखा जाता है उनके जोडों के बीच में तो आता है इसमें इन दोनों हे जोडों का lubrication नहीं किया जा सकता है तो option C इसका सही जवाब होगा पूश्चन नबर 21 works which are completed by sunset of the day of the commencement are called the work of which duration जो कार्ज प्रारंब के दिन सुरुयास्त तक पूरे हो जाते हैं उन्हें किस अब्धी का कार्ज कह जाता है तो बे सभी काम जो कि सुरुयास्त तक खतम हो जाते हैं एक दिन के काम होते हैं उन्हें sort duration of work कह जाता है इन्हें की छोटी अब्धी के कार्ज या लगू अब्धी के कार्ज कह जाते हैं प्रसन संक्या 22 SF1 is used for SF1 का उपयोग किस काम के लिए किये जाता है तो जब किसी कर्मचारी को किसी ऐसे कार्ज में lift पाय जाता है जो कि निर्धारित नियमों के बिरुद्ध है और उसे उसे नौकरी पर रखना भी संभब नहीं होता है तो वैसी इस्थिति में उसे कार्ज से हटाने के लिए उसे ततकाल प्रभाव से या पूर प्रभाव से भी कभी कभी सस्पेंट के जात सेंसियोर कमस अंडर निंदा किसके अंतरगत में आता है क्या सेंसियोर को हम पेनाल्टी के सेनी में डाल सकते हैं जी हां सेंसियोर माइनर पेनाल्टी के अंतरगत में रखा जाता है तो सेंसियोर एक परकार की माइनर पेनाल्टी है क्योंकि माइनर पेनाल्टी में सबसे छो हमें तो इस jakta है उर यह फिल्ट में अक्सर पूछा जाता है जानकारदी कोगता है चोटी के लिया एंडर के लिया और इस तेंज आप संख्या क्या जाता है इसे ऐपर में तो हो जाईगी है major penalty प्रसन संख्या 25 how many days paternity leave can be sanction तो paternity leave किसी कर्मचारी के लिए अधिक्तम एक बार में 15 दिन के छुटी sanction की जा सकती है क्योंकि 15 दिन के छुटी दी जाती है और यह है अधिक्तम बच्चे के जन्व के आगे 6 महने तक में इसे सुख्रित कराया जा सकता है और इसे टुपड़े में नहीं दिया जाता है इसे एक बार में ही sanction किया जाता है और यह दो जुवित बच्चों तक के लिए दिया जाता है प्रसन संख्या 25 इन टरम्स अफ सेल्फ एपरेजल एंड इसू आफ पास पीटियो एचारेमस मिन्स स्वामुल्यांकन और पासमन पीटियो जारी करने के संदर में एचारेमस का क्या मतलब है तो यह बहुत ही फिमस सभी एप है और विप साइट से है जिसका हम इस्तेमाल कर रहे हैं बहुत सारे कामों में तो इसका जवाब होगा Human Resource Management System तो इसमें हम इस्तेमाल कर रहे है Human Resource Management System मानव सनसाधन परबंदन परणाली डिये आर से हमारा क्या ताजपरज निकलता है डिये आर से ताजपरज निकलता है डिस्सिप्लीन एंड अपील रूल अनुसासन एवं अपील निया है तो जब temperature बढ़ता है तो उसके कारण से रेलो के अंदर में compressive force पैदा हो जाते हैं और जब compressive force इतने अधिक हो जाते हैं कि structure उसे रोकने में सच्छम नहीं हो पाता है तो उस condition में buckling हो जाता है और अगर ठंडी का माउसम है और temperature काफी कम हो रहा है तो रेल टूटती है उस condition में tensile forces लगते हैं तो यहां पर buckling के बारें पूछा गया है तो यहां पर हो जाएगा compressive forces उच्छ संपीडन वाल इस सब्सक्राइब अपने अक्सर सुना होगा 72 UTS की रेल, 90 UTS की रेले जैसे बाबन केजी में और 60 केजी में इनका इस्तमाल हम अक्सर सुनते हैं आते हैं तो इसका जो full form होता UTS का ultimate tensile strength होता है तो इसका जवाब होगा ultimate tensile strength प्रसन संख्याद इस What is the name of training courses for the welding supervisor welding supervisor के लिए जो course आयूजित किये जाता है उस course का नाम क्या है जिसे की TPP लखनव और विजयवड़ा में दिये जाता है तो welding supervisor के लिए जो course है TW3 पहली बार में इसे organize किया जाता है एक परकर का initial courses है और TW4 एक नया course इंटोड्यूश किया गया है जो कि refresher courses होते हैं तो यहाँ पर welding supervisor के लिए पर सिच्छन पार्ट करम के नाम बात किये गया है तो TW3 है क्यों TW1 और TW2 welder के लिए इस्तेमाल की जाते हैं और TW3 welding supervisor के लिए इस्तेमाल की जाते हैं या point and crossing के आसपास मैं इसे अक्सर देखा होगा जहाँ पर दो लाइने अपनी निरतहारित से कम होने लगती है वैसे condition में इस structure को वहाँ पर लगा जाता है और इसे FM से falling mark क्योंकि वहाँ पर fall करती है center to center distance of the दो नजदी की जो track होते हैं उनके center to center distance जब fall करने लगते हैं उनसे कम होने लगते हैं निरतारित नियमों से कम होने लगते हैं वैसे condition में वहाँ पर falling mark लगाया जाता है deep lorry can be work bit deep lorry को चलाया जा सकता है deep lorry पर हमेसा एक heavy load लेकर के चला जाता है और खुद भी वह काफी भारी होता है तो ऐसे condition में उसे बिना block के चलाना तो बिल्कुली सुरच्छत नहीं हो पाएगा इसलिए नियम है कि deep lorry को हमेसा blocks वह अच्छा के तहत ही चलाया जा सकता है तो under block protection ही उसे चलाया जाएगा the census of traffic at all level crossing सभी level crossing पर traffic की census कितने समय में की जाती है तो सभी जो census किया आता है census हमेसा तीन साल में एक वार किया जाता है इसका जवाब क्या होगा option a option यह इसका बास तभी के जवाब होगा क्योंकि तीन साल में एक बार यहां पर आप एक देख पा रहे होंगे कि इससे हिंदी में इसका कि इसका क्या बोलते है ट्रांसलीशन नहीं हो पाया है तो मैं इसे पढ़ देता हूं तो census of traffic at all level crossing बिल भी यहां पर उसकी का हिंदी बता देता हूं कि एक जो hot weather patrolman होता है अगर single line LWR के section है तो एक hot weather patrolman की beat कितनी होगी यहां कितनी दिर में वो उसका section बाट के दिया जाएगा पेट्रॉलिंग के लिए तो hot weather patrolman का अगर single line है तो वैसे condition में उसे जो दिया जाएगा दो किलोमेटर का section दिया जाएगा तो दो किलोमेटर का section वो पेट्रॉलिंग करता है दीएफ डीफ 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 डब्लू आर्वेट सैल भी रिप्लेच्ट रिपलेच्ट तो डीफ दी अव्डव μαरी व्यात्र ह्थ, कब रिप्लेच्ट कर देना चाहिए कितने दीनों में हमें replace कर देना चाहिए तो डी अफ जब दुगार तीन महीने के अंदर जब पता लग जाता है उसके तीन महीने के भीतर उसे replace कर देना चाहिए instrument used for measuring the vertical bear of the crossing crossing के vertical bear को मापने के लिए किस उपकरन का परयोग किये जाता है तो इसमें एक दो हमें instrument एक साथ इस्तेमाल करते हैं estate gauge और filler gauge प्रसन संख्या 37 marking of DFWO build edge DFWO build की marking कैसे की जाती है तो इस आप ऐसे याद रखे ले कि जो marking होती है आप बाकी सभी का भी साथ साथ में याद रख ले कि IMR और IMRW के marking तीन cross red color में की जाती है और DFWR के दो cross red color में की जाती है OBS और OBSW one cross red color में की जाती है और DFWO और red color में की जाता है अब यहाँ पर एक चीज और समझने लाइक है कि जो marking की जाती है वो कहां पर की जाएगी well testing के दौरान में जो marking की जाती है और rail testing के दौरान में जो marking की जाती है उसमें फरक होता है जब rail testing में marking की जाती है तो वह बेव में की जाती है और rail testing में जो marking की जाती है वो बेव में की जाती है और rail testing में जो marking की जाती है वह वेल्ड के head में दोनों तरफ की जाता है तो इसका जवाब होगा कि वेल्ड के दोनों किनारों पर लाल रंग का एक ब्रित बनाया जाएगा निए ओ निसान जैसा बनाया जाएगा पर असन संख्या 38 से रेल बिद रॉलिंग मार्क 60-880-0-11-2024 इंडिकेट्स वीच टाइप अप ग्रेड एक रॉलिंग मार्क आपको दिया गया है और इसमेंसा आपको बताना है कि यह किस ग्रेड को सुचित करता है तो इसमें जो 880 आपको लिखा वो दिख रहा है तो 880 ग्रेड के जो रेले हैं वो ही बता रहा है जिसे कि हम 90 UTS की रेले बोलते हैं तो 880 जो है यह ग्रेड की रेले के बारे में सुचित कर रहा है तो उनके बीच में इसाब किताब है इसका कि आप क्या करें एक किलो मीटर को आप सेंटीमीटर बदल दें और उसमें 1660 से भाग दे दें तो आपको यह असानी से पता चल जाएगा कि के बीच में और वह होती है 60 cm यूसेफड टेस्टिंग्स डॉन फॉर यूसेफड परिच्छन जो है वो किन के लिए कि जाता है तो यूसेफड परिच्छन रेल के लिए भी करते हैं और वेल के लिए तो आपने पढ़ा होगा मेट की ड्यूटि मे तो आपको होगा कि सबता हमें एक मेट की में की ड्यूटि करता हैं तो इसका अर्थ हो गया कि एक दिन वो पूरे गैं का इंस्पेक्शन करेगा तक अर्थत यस x निकल गया मतल coalition है कि टीलो मिट्ट करें सब्सक्राइब करते हैं तो उनकी मॉनिटरिंग करने के लिए सामानत है इस चीज़ का इस्तेमाल करें तो इसका अर्थ हो जाएगा ग्लोबल पोजिसनिंग सिस्टम इसका फूल फॉर्म होता है इस जीपियस का और भी कई जगों पर अब इसका सुनते होंगे लेकिन चुकि गैंगों के हिसाब से अगर बात करें तो अभी आप बड़ा असानी से बारे में सुनते होंगे जीपियस ट्रैकर्स उनको दिए गया है उनको उनकी मॉनिटरिंग की मॉनिटरिंग करने के लिए कोर्शन नॉमर फॉर्टीफोर किलियर पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस बीद्विन इनर फेसे ऑफेसेज दो रेलों के आंतरिक फेसेज के बीच में असपास लंबड सब्सक्राइब तो इसे आई एमर की तरह चाहिए और जैसा कि आपको पता हुआ कि आई एमर तीन दिनों में बदल जाता है तो अता है इसका इसे तीन दिनों के अंदर में बदल दिया जाएगा यूसरे टेस्टिंग ऑफ 80 वेल्ड डण बाई यूसरेबी टेस्टिंग की की जाती है 80 वेल्डिंग कि उसकी तुस के दौरा की जाती है तो ऐससे टेस्टिंग मशीनों के दौरा इन्यकिशे के एंद प्रोविंग के त्थू किया जाता है और धुथी में रेकॉर इस वोड़िए कन की जाता है तो च्प्लेट लों को जोडने के लिए क्या किया जा स अब हमारे पास एक नेक्स्ट एक कुश्चन आ रहा है 48 की एम प्लस एट स्लीपर देंसिटी हाउ मेनी स्लीपर्स विल लेड इन ट्रैक तो एम प्लस एट स्लीपर देंसिटी से आपका क्या मतलब है अभी अपने कुछ में पहले आपने दीखोगा एम प्लस सेवन के बारे में बात की गई थी अब वही पर है कि एम प्लस एट के बारे में बात की जा रही है तो एम प्लस एट में हमारी वैलू निकल करके कितनी आएगी तो एम प्लस एट जो हमारे पास निकल करके आएगा वैसे ही आप ऐसे कलकुलेट कर लें कि एक किलो मीटर को में आप इसे कैसे न मिलोमेटर में एक हजार हो गया तो एक हजार में आप तेरह से भाग दे दीजिए और उसके बाद उसमें 21 से मल्टिप्लाइए कर दीजिए तो वह जो स्रीपर डेंसिटी आएगी वह आप्रॉक्सिमेट 1660 के बराबर में आएगी तो इम प्लस एट जो होगा वो 1660 के बराबर में हो सकता है हो सकता है क्या इतना ही होता है इसलिए 20 मिंटर का कॉर्ड इस्तिमाल किया जाता है तो 20 मिंटर और हम इस सवाल का 50 सवाल हम ले रहे हैं सिबस्प्र बाताइं को ट्रैंज सजय अधिक दिसाओं और मीटिशाओं की लाइन मिलती है उन्हें क्या कहा जाता है तो इस पर करने सथे इक्या इभा नामीट करने से हमारा तात परज होगा कि रेल सेक्षन को पहचाना किस से जाएगा यह आप इसे ध्यान को रख समझेए कि रेल सेक्षन को पहचाना किस से जाएगा तो रेल सेक्षन को पहचानने के लिए जैसा कि आप बोल चल की भासन आप इस्तेमाल करते होंगे कैसे इस्तेमाल करते हैं 50 किलोग्राम पर मीटर इनने की वेट पर मीटर यजह 60 किलोग्राम पर मीटर परती मीटर लंबाई में जो बजन होता है उस से designate किया जाता है इन भारतिय रेलवें में जो कश्यद कर्व को पहचाना जाता है उसे हम सामानत है जो इस डिग्री से उसे पहचाना जाता है डेजिगनेट किये जाता है तो हम इसे कह सकते हैं कि इसे डिग्री में इसे डेजिगनेशन इसे हम देते हैं पर क्या इसे आप रेडियस के तौर पर भी तो परिवर्टित करते हैं हैं हम बात कर रहे थे क्या इसे इटीगरी और सकता है या रेडियस से भी से रिपरजेंट कर सकते हैं तो ई sob k कई कि लो उसके डीगरी और रेडियस दोनों में रेडियस दोनों में सही से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं या उसे डेजिगनेट कर सकते हैं पुश्चन नमबर फिप्टी टू की बारे बात करें दा फॉरमेशन ग्रिट्थ फॉर रेल्वेड ट्रैक डिपेंड सॉं टाइप ऑफ गेज नमबर ऑफ ट्रैक्स या स्लोप आप दा साइड ऑफ जाने वाली पट्रियों के आधार पर ट्रट्बंध या कटिंग के किनारों की डहलान पर तो डहलान से इसकी चौड़ाई का फर्क नहीं पड़ता क्योंकि रिल्वेड ट्रैक की जो निर्मान की चौड़ाई है वो हम मेजर्मेंट जो करते हैं जो ऊपर के दोनों तरफ की इंड की चौड़ाई ही मेजर की जाती है उसकी को फर्मेशन विर्थ बोले आता है तो उसका स्लोप चाहे जो भी रखा गया हो जैसा भी रखा गया हो तो साइड स्लोप से इमबैकमेंट या कटिंग के साइड स्लोप से फर्मेशन की विर्थ पर परके नहीं पड़ता है त क्यों से बोलते हैं प्रिंस्पल चीफ इंजिनियर उसका जवाब होगा प्रिंस्पल चीफ इंजिन्य दोस्तों हम इसे आज के आखरी सवाल के तोर पर ले रहे हैं बाकि के पच्छपन के बाकि जो बचे हुँ सवाल है वो मगले वीडियो में दुबार आपसे प्रजेंट करेंगे तो आज का अकरी सवाल है RDSO stands for कि RDSO किस इससे यहीं RDSO का full form क्या है तो RDSO का full form अता है Research, Design and Standards Organization Research, Design and Standards Organization तो इसका जवाब होगा Option A तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और 56 से बाकी 110 तक का दूसरा वीडियो है वो आपके next part में लेकर कहाएंगे तब तक के लिए धन्वाद